नमस्कार दोस्तों, crime tak में आप सबका स्वागत है। मैं हूं सुप्रतिम बनर्जी। आज आप लोगों को जुर्म की एक ऐसी कहानी सुनाने वाला हूं जिसे सुनकर आपको हैरानी तो होगी ही, लेकिन साथ ही क्राइम इन्वेस्टिगेशन के क्षेत्र में, क्राइम इन्वेस्टिगेशन के फील्ड में जो साइंटिफिक डेवलपमेंट हुए हैं, जो नई नई चीज़ें सामने आई हैं, उसका कितना पॉजिटिव इफेक्ट किसी क्रिमिनल को पकड़ने में, किसी जुर्म को क्रैक करने में पुलिस कर पा रही है, ये जानकर भी आपको अच्छा लगेगा। हालांकि ये केस हमारे देश का तो नहीं है, ये केस अमेरिका का है, लेकिन अब पूरी दुनिया एक ग्लोबल विलेज है और इस तरह की टेक्नोलॉजी अब हमारे पास भी मौजूद है। ये और बात है कि हमारा फॉरेंसिक सिस्टम थोड़ा सा वीक है, तो जितना साइंटिफिक ड्रिवन इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए हमारे देश में भी शायद उतना नहीं है, लेकिन टेक्नोलॉजी हमारे पास है, इतना मैं ज़रूर कह सकता हूँ, क्योंकि मैंने खुद कई फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरीज में जाकर इस तरह की चीज़ों को अपनी आंखों से देखा है। और पहेलियां न बुझाते हुए, इधर-उधर की बातें न करते हुए, आइए सीधे शुरुआत करते हैं। एक ऐसा मामला जिसमें पुलिस कातिल तक पहुंची खून के महज एक बूंद से, और कितने साल बाद? 30 साल बाद, 30 इयर्स, पूरी उम्र निकल गई तकरीबन। कातिल ने जब हत्या की थी तब वो यंग डैशिंग चैप हुआ करता था, और आज की तारीख में जब उसे पकड़ा गया है तो उसकी उम्र है 79 इयर्स, 79 साल। तो आइए शुरुआत करते हैं। मामला अमेरिका का है। अमेरिका में वेरमोंट स्टेट है और वेरमोंट स्टेट में यूएस रूट 7 डेनबी एक इलाका है जहां पर एक डबल मर्डर की वारदात होती है, और घटना है 17 सितंबर 1989 की। 17 सितंबर 1989 को यहां डेनबी में रहने वाले जॉर्ज पीकॉक, जिनकी उम्र 76 साल थी, और उनकी पत्नी कैथरीन पीकॉक 73 साल, इन दोनों की लाश उनके घर में पड़ी मिलती है। असल में ये सुबह जल्दी उठ जाया करते थे और घूमने टहलने जाते थे, आसपास के लोगों से भी इनका राब्ता था, बातचीत होती थी। हालांकि अमेरिका जैसी जगहों पर मैंने जितना देखा समझा जाना है, हर जगह तो नहीं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोकेलिटीज़ हैं जिसमें मकान थोड़े दूर दूर होते हैं, इतना कंजस्टेड नहीं होता जिस तरह हमारे यहाँ है। लेकिन वहाँ ये भी होने के बावजूद जो जॉर्ज पीकॉक और कैथरीन पीकॉक है, इनके आसपास के लोगों से बातचीत थी, कम्युनिकेशन ठीक था। तो इस दिन सुबह 17 सितंबर की सुबह उन्नीस सौ नवासी जब ये लोग अपने घर से नहीं निकले तो आस पड़ोस के लोगों को लगा कि एक बार जाकर पता करें कि पीकॉक दंपत्ति कहाँ पर है, और उन्होंने जब इनके घर में दस्तक दी तो दरवाज़ा खुला हुआ मिला, और आवाज़ देने पर जब कोई रिस्पॉन्स अंदर से नहीं मिला तो लोगों ने थोड़ी मतलब झिझकते हुए ही सही वो अंदर गए, और अंदर जो उन्होंने देखा वो बहुत ही भयानक था। बिल्कुल पूल ऑफ ब्लड जिसे कहते हैं, चारों तरफ खून ही खून बिखरा हुआ था। और ये जो दंपत्ति है, हस्बैंड वाइफ, इन दोनों को बुरी तरह से चाकुओं से वार करके मौत के घाट उतारा गया था। बहुत ही जघन्य हत्याकांड था जिसे देखकर जो है आसपास के लोग सहम गए। उन्होंने फ़ौरन पुलिस को खबर दी और वेरमोंट स्टेट पुलिस की टीम वहाँ मौके पर पहुँची। काफ़ी पुरानी बात आप समझ ही रहे हैं, आज से तीस साल पहले इन्वेस्टिगेशन जिस तरह होती थी और आज जिस तरह इन्वेस्टिगेशन होता है उसमें आसमान ज़मीन का फ़र्क है। पुलिस जब वहाँ मौके पर पहुँची तो पुलिस ने लाशों को देखा ज़रूर, उन्हें रिकवर किया, रिकवर करके पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया और तब तक आस पड़ोस के लोगों ने ये जो पिकॉक दंपत्ति है इनके बच्चों को भी बुला लिया था। घर वालों से पूछताछ हुई तो घर वालों ने फौरी तौर पर तो किसी का नाम नहीं लिया, नहीं बता पाए कि इनके कत्ल के पीछे कौन हो सकता है। पुलिस ने अब सीन ऑफ क्राइम का जब बहुत बारीकी से मुआयना किया तो पुलिस ने यह भी नोटिस किया कि घर में कोई फोर्सफुल एंट्री के निशान नहीं है, मतलब कोई ऐसा मार्क उनको दरवाजे पर या आसपास के किसी भी जगह पर पुलिस को नहीं मिला जिससे पुलिस को लगता कि कोई ज़बरदस्ती घर में घुस आया है। तो ये एक बात का इंडिकेशन है कि या तो जिसने कत्ल किया वो इस परिवार का कोई करीबी होगा, जानकार होगा, या फिर वो धोखे से इस घर के अंदर घुस आया होगा। तो पहला शक जो है वो इसी बात का था कि कोई नोन हो सकता है परिवार का। दूसरी एक और बात जो पुलिस ने नोटिस की वो ये कि घर में कोई भी सामान बिखरा हुआ नहीं था। आमतौर पर लूटपाट के मामलों में आपको पता ही है, घर का सामान बिखरा हुआ होता है, अलमारी टूटी हुई होती है, लेकिन इस मामले में ऐसा भी नहीं था। तो फिर आखिर किसने इस बुजुर्ग दंपति की हत्या की, ये बहुत बड़ा सवाल था। और सीन ऑफ क्राइम को देखकर मोटे तौर पर यह लग रहा था कि शायद ये मामला जो है एनिमिटी का हो सकता है, दुश्मनी का हो सकता है, क्योंकि जिस तरह से टारगेट करके बुजुर्ग दंपति को एक के बाद एक बहुत सारे चाकू मारे गए थे, वो एनिमिटी के अलावा कोई और वजह उसमें समझ में नहीं आ रही थी। लेकिन किससे दुश्मनी हो सकती है, बहुत पुलिस ने शुरुआती दिनों में जांच की, बहुत कोशिश की, लेकिन पुलिस को कोई कामयाबी इस मामले में नहीं मिली। हालांकि बाद में तकरीबन दो हफ्ते गुजर जाने के बाद घर के ही कुछ लोगों ने, जब पुलिस पूछती है ना कि आप बताइए किसी पर शक है नहीं है, पहले लोग नहीं बता पाते, लेकिन फिर लोगों को लगता है कि अच्छा ठीक है, उनसे थोड़ी कहा सुनी हुई थी, उनके बारे में बता देते हैं। तो इस तरह से धीरे धीरे चीज़ें सामने आती है। तो पुलिस ने जब घर वालों से फिर आगे पूछताछ की तो घर वालों में से किसी एक ने कहा कि हाँ, हमें इनके जो दामाद हैं, ऐसे तो इनकी कई बेटियां हैं, मुझे एग्जैक्ट नंबर नहीं पता क्योंकि मैंने जो रिसर्च किया उसमें मुझे इनकी इनके जो बच्चे हैं उनके बारे में एग्जैक्ट जानकारी नहीं मिल पाई, लेकिन मैं आपको बताऊं इनकी कई बेटियां हैं और इनमें से एक बेटी का पति जो है उसका नाम है एंथनी लुइस। तो एंथनी लुइस के बारे में लोगों ने कहा कि एंथनी लुइस, परिवार के लोगों ने कहा कि एंथनी लुइस जो है इस घटना में शामिल हो सकता है क्योंकि उनकी अपने सास ससुर से, इन लॉज से नहीं बनती थी। तो पुलिस का फ़र्ज़ था कि वो एंथनी लुइस से भी पूछताछ करती। पुलिस ने एंथनी लुइस को बुलाया पूछताछ के लिए और पूछताछ के लिए बुलाने के बाद उससे तमाम सवाल जवाब किए।
कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं था, मोबाइल फ़ोन की भी उस तरह मतलब अवेलेबिलिटी नहीं थी। तीस साल पहले की बात है, तो पता नहीं अमेरिका में तब तक मोबाइल फ़ोन आया भी था या नहीं, तो या ईजाद भी हुआ था या नहीं, I am sorry मुझे नहीं पता। तो खैर एंथनी लुइस से पूछताछ हुआ, पूछताछ हुई तो एंथनी लुइस ने बताया कि मैं इस मामले में इन्वॉल्व नहीं हूँ। कोई भी होता है, मान लीजिए अगर वो इन्वॉल्व होता भी तो भी शायद ही कबूल करता, लेकिन यहाँ उसने कहा कि मैं नहीं हूँ, मुझे नहीं पता कैसे हुआ। वो भी अपने तकलीफ़ और दुख का इजहार कर रहा था। पुलिस ने जब पूछा कहाँ हो तो उसने एक जगह भी बताई कि हाँ मैं इस जगह पर हूँ। हालांकि पुलिस को जो है उसके बारे में कोई कंक्लूसिव एविडेंस, इन शॉर्ट मतलब कोई ऐसे पुख्ता एविडेंस पुलिस को नहीं मिले कि पुलिस एंथनी लुइस को इस मामले में गुनहगार करार देती या उसके खिलाफ जो है केस आगे बढ़ाती। तो इस तरह से काफ़ी मशक्क़त के बाद और एक सस्पेक्ट एंथनी लुइस के मिलने के बावजूद पुलिस इस केस को आगे नहीं बढ़ा पाई, क्योंकि कंक्लूसिव एविडेंस यानी पुख्ता साक्ष्य जो है इस मामले में पुलिस को नहीं मिल पाए। और इसके बाद एक एक करके तीस सालों का वक्त गुजर गया और ये मामला जो है वो ठंडे बस्ते में चला गया। इसको क्राइम की भाषा में कोल्ड केसेस कहते हैं, वो मामले जो वक्त के साथ भुला दिए गए। तो अमेरिका में, अमेरिका की पुलिस में एक यूनिट ये भी है जो कोल्ड केसेस का इन्वेस्टिगेशन करती है और कोल्ड केसेस के इन्वेस्टिगेशन के वो एक्सपर्ट पुलिस वाले होते हैं जिनको उस खास यूनिट में रखा जाता है। तो वेरमोंट स्टेट पुलिस में जो कोल्ड केसेस हैंडल करने वाली टीम है उसके पास ये जांच जो है वो आई थी और 2020 में पुलिस ने फिर से इनिशिएटिव लेकर जो है पता कराया कि इस केस में कोई एविडेंस या कोई और बात हमें मिल सकती है या नहीं मिल सकती है। उस समय कुछ फॉरेंसिक एग्जिबिट भी लिए गए थे, उसके बारे में भी पुलिस ने पता करने की कोशिश की। तो जो फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स हैं उस समय 2020 की मैं बात बता रहा हूँ, मतलब तकरीबन 30 साल गुजर गए, क्योंकि 1989 से 2020, 30 साल। तो हुआ ये कि जो वहाँ की फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी है उसने बताया कि डीएनए एविडेंस जो है हमारे पास इस वक्त जो है कंक्लूसिव है। हुआ ये था कि जब ये घटना हुई थी और एंथनी लुइस पर शक हुआ था तो पुलिस ने उससे पूछताछ की थी और उसके घर की भी जांच की थी, उसकी गाड़ी की भी जांच की थी और पुलिस को तमाम जांच करने के बाद उसकी गाड़ी से सिर्फ एक खून की बूंद मिली थी, लेकिन वो खून की बूंद किसकी थी ये उस समय पुलिस पता नहीं कर पाई, क्योंकि डीएनए टेक्नोलॉजी तब इतनी एडवांस्ड नहीं हुई थी। तो लेकिन वो एग्जिबिट, वो सैंपल जो है वो पुलिस के पास उस समय था और वो रह गया। 2020 आते आते डीएनए साइंस ने बड़ी बड़ी तरक्की कर ली और इसका फ़ायदा ये हुआ कि 2020 में जो एक्सपर्ट्स हैं, साइंटिफिक एक्सपर्ट्स, डीएनए साइंस के एक्सपर्ट हैं, उन्होंने ये कहा कि वो जो खून की बूंद आपने कलेक्ट की थी आज से 30 साल पहले, वो खून की बूंद कोई और नहीं बल्कि जो मारे गए इस हत्याकांड में जॉर्ज पीकॉक, उनकी खून की बूंद थी। और ये अब कंक्लूसिव तरीके से हम क्लेम कर सकते हैं, बता सकते हैं। और ये खून की बूंद मिली थी उन्हीं के दामाद एंथोनी लुइस की कार में। और आपको मैं बताऊं, एक बार रिपीट कर दूं बेशक, ये खून की बूंद जो है पुलिस ने उसी वक्त जब यह हत्या हुई थी तभी एंथोनी लुइस की कार की जांच के दौरान पुलिस ने रिकवर की थी, लेकिन कोई ऐसा एविडेंस या प्रूफ ऐसा नहीं था कि ये खून की बूंद किसकी है, तो एंथनी लुइस को पुलिस ने उस वक्त जाने दिया था। लेकिन 30 साल बाद जब डीएनए रिपोर्ट आई तो पता चला कि वो जॉर्ज पीकॉक का ही खून का बूंद था। और उसके बाद पुलिस ने तय किया कि अब वो एंथनी लुइस को गिरफ्तार करेंगे। इसके बारे में और बताने से पहले मैं आपको डीएनए साइंस के बारे में थोड़ा और बताना चाहता हूँ। 2020 में जब सैंपल की रिपोर्ट आई तो आपको मैंने बताया कि जॉर्ज पीकॉक का खून होने की बात सामने आई। और जब भी इसके बाद हुआ यूँ कि जैसे जैसे तरक्की हुई, डीएनए साइंस ने जब तरक्की की तो बायोलॉजिकल एविडेंस जहाँ जहाँ मौजूद होते हैं वहाँ पर अब न सिर्फ क्रिमिनल को वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं, बल्कि सारे लोगों के डीएनए जांच करने के बाद वो क्रिमिनलों को फिल्टर भी कर सकते हैं, मतलब सस्पेक्ट्स को फिल्टर कर सकते हैं। सारे लोगों के डीएनए ले लिए, इसमें मान लीजिए 10 सस्पेक्ट हैं, 9 के जो है वो पता चला कि डीएनए मैच नहीं कर रहा है, तो वो 9 लोग फिल्टर हो गए, जो 10वां है उसे पुलिस पकड़ लेती है या उससे पूछताछ करती है। तो ये भी एक सुविधा हो गई है। और साइंटिस्ट जो है वो क्या करते हैं कि डीएनए निकालकर उसकी कॉपी तैयार करते हैं। कॉपी करने के बाद एक टेक्नोलॉजी है जिसको कहते हैं कैपिलरी इलेक्ट्रोफोरेसिस। इस कैपिलरी इलेक्ट्रोफोरेसिस से यूनिक मार्कर्स जो है वो डीएनए के अंदर जो होते हैं वो साइंटिस्ट जो है वो निकालते हैं, और इन यूनिक मार्कर्स में वो देखते हैं कि कुछ पर्टिकुलर्स नंबर जो है वो किसी भी डीएनए के जीनोम में कितनी बार रिपीट हो रहे हैं, और जितनी बार रिपीट हो रहे होते हैं उससे किसी खास डीएनए की पहचान जो है वो इस्टेब्लिश होती है। और इस डेटा को वैज्ञानिक पढ़ सकते हैं, हमारे और आपके जैसे आम लोग नहीं पढ़ सकते। और वो एक इलेक्ट्रोफेरोग्राम चार्ज एक टेक्निक होती है जिसके ज़रिए इस डेटा को वो पढ़ते हैं, और डेटा को पढ़ने के बाद वो आम लोगों तक इस बात को पहुंचाने के लिए उसकी एक डेफिनेशन तैयार करते हैं, जिसे आप कह सकते हैं कि सीधे साधे लफ्ज़ों में उससे लिखते हैं उस रिपोर्ट को। और जब उस रिपोर्ट को सीधे साधे लफ्ज़ों में लिखा जाता है तो कोई पुलिस वाला या कोई लॉयर या कोई भी एक्सपर्ट जो है उसे पढ़कर ये समझ सकता है कि इस रिपोर्ट के मुताबिक डीएनए किससे मैच करती है और किससे नहीं करता है। तो इन शॉर्ट 2020 में जब ये टेक्नोलॉजी बहुत एनहेंस हो गई और ये पता चला, तो फिर पुलिस ने एंथनी लुइस को इंटरसेप्ट किया, और एंथनी लुइस जो है वो पुलिस को मिला न्यूयॉर्क में। अब पुलिस ने न्यूयॉर्क में उसे गिरफ्तार भी कर लिया और फिलहाल उसे जेल भेज दिया गया है और उसका एक्स्ट्राडिशन यानी प्रत्यर्पण की प्रक्रिया उसकी चल रही है ताकि उसे एक्स्ट्राडिट करके जो है प्रत्यर् प्रत्यर्पण उसका करके उसको वेरमोंट स्टेट में लाया जाए, जहाँ पर उसे कानूनन उस पर ट्रायल चले और फिर उसे सज़ा दी जाए। ये जो हत्या हुई थी, इसकी रंजिश जो है अपने ही सास ससुर से थी और वो कुछ इतना नाराज़ था कि उसने 16 और 17 सितंबर उन्नीस सौ नवासी की दरमियानी रात को 89 की दरमियानी रात को अपने सास ससुर की चाकुओं, चाकू घोंपकर हत्या की थी। अकेले उसने इस वारदात को अंजाम दिया था और आज जब वो गिरफ्तार हुआ है उसकी उम्र 79 इयर्स है। तो इस तरह से खून की महज महज एक बूंद से एक कातिल जो 30 सालों से बचता फिर रहा था उसे आखिरकार अमेरिकी पुलिस ने पकड़ लिया और उसका भांडा फूट गया। आज की कहानी यहीं तक। चूंकि आज कहानी थोड़ी छोटी है तो मैं सोच रहा हूँ आप लोगों को एक और छोटी कहानी और सुनाऊं। हालांकि इसका डायरेक्टली क्राइम से कोई लेना देना नहीं है। अपने आपने सुना होगा अभी कुछ दिनों पहले जो है लखनऊ के पास एक हाईवे पर एक बीएमडब्ल्यू कार का एक्सीडेंट हुआ, जिसमें कुछ लोग जो है हाईवे पर, एक्सप्रेसवे पर जो है उस बीएमडब्ल्यू कार को 230 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ा रहे थे और वो कार सामने से आती एक कैंटर कह कह लें या गुड्स ट्रक कह लें, उससे टकरा गई और उस बीएमडब्ल्यू में चार लोग थे, चारों की मौके पर ही मृत्यु हो गई। तो बहुत ही भयानक घटना थी और रोंगटे खड़े करने वाली घटना थी। उसके कुछ वीडियोस भी हैं, लेकिन यूट्यूब की कुछ गाइडलाइंस की वजह से शायद वो वीडियो हम आपको दिखा नहीं पा रहे हैं। लेकिन घटना तो अपने आप में बहुत बेचैन करने वाली है। और मैं बल्कि इसी बहाने आप लोगों को ये भी कहना चाहूँगा कि प्लीज़ अगर आप में से किसी को भी स्पीड में मज़ा आता है तो अपने आप पर काबू रखिए, क्योंकि कहते हैं ना कि speed speed thrills but kills, तो इसीलिए बहुत सावधान होना ज़रूरी है। ड्राइविंग के जो नियम कानून हैं उनका पालन करना बहुत ज़रूरी है। इसी के बहाने एक छोटा सा किस्सा अब मैं जल्दी से सुनाता हूँ, उसके बाद आपके कुछ कमेंट्स पढ़ूंगा। छोटा सा किस्सा यूँ कि हिंदुस्तान में एक ट्रक चलाने वाला था, हेवी ड्राइवर जिसे हम कहते हैं, वो बड़ी से बड़ी गाड़ियाँ, सोलह चक्का अठारह चक्का गाड़ियाँ चलाया करता था और बहुत शानदार जिसे कहते हैं कॉन्फिडेंस के साथ माहिर चालक था वो। तो उसको लगा कि मैं मुझे अब फ़ॉरेन में जाना चाहिए, तो वो किसी यूरोपियन कंट्री में सेटल होना चाह रहा था और फाइनली वहाँ पहुँचा। और पहुँचने के बाद वहाँ भी जाकर उसने तय किया कि मैं यहाँ भी ट्रक ही चलाऊँगा, क्योंकि उसने सुन रखा था कि वहाँ ट्रक चलाना जो है <clears throat> बहुत आसान है हमारे देश के मुकाबले, क्योंकि रोड्स अच्छे हैं और अच्छ-, अच्छी कमाई हो जाती है। तो वो वहाँ फॉरेन पहुँचा और फॉरेन में पहुँचने के बाद उसने ड्राइविंग लाइसेंस बनाने की के लिए अप्लाई किया। तो जो एक्सपर्ट्स हैं, जो ड्राइविंग लाइसेंस बनाते हैं सरकारी महकमे के लोग, उन्होंने उसको बुलाया कि आओ भाई टेस्ट ड्राइव दो, बताओ कैसे। तो उसने तो पहले अपने दोस्त के ज़रिए ये कन्वे करने की कोशिश की कि भाई मैं तो वहाँ हैवी व्हीकल्स चलाता हूँ और बहुत एक्सपर्ट ड्राइवर हूँ, मेरा तो आप क्या टेस्ट लेंगे, लेकिन लेना चाहते हैं ले लीजिए। तो बहरहाल कानून तो कानून है, नियम नियम है। उसको कहा गया नहीं बिल्कुल टेस्ट तो हम लेंगे, आपके पास बेशक इंडिया का लाइसेंस हो, लेकिन हम चाहते हैं कि आप यहाँ टेस्ट दें। तो उसने कहा ठीक है, जब आप ज़िद कर रहे हैं या जो भी नियम है, ज़िद तो क्या कर रहे हैं, मतलब जो भी सरकारी नियम है उसके मुताबिक मैं टेस्ट देने के लिए तैयार हूँ। तो बोला कि ठीक है, आप गाड़ी में बैठिए और शुरू कीजिए राउंड, हम देखते हैं। तो वो गाड़ी में बैठा और बैठने के बाद उसने जिस तरह से हम लोगों की आदत होती है नमस्कार वगैरह किया, पूजा, उसके बाद उसने सेल्फ स्टार्ट किया। जैसे ही सेल्फ स्टार्ट किया, ऑफिसर ने उससे कहा कि सेल्फ बंद करो, बंद करो फ़ौरन। तो वो थोड़ा शौक हुआ कि भाई बंद क्यों करा रहे, अभी तो स्टार्ट ही किया। बोला बंद करो, फोर्स किया तो उसने बंद कर दिया सेल्फ स्टार्ट, गाड़ी बंद कर दी। उसके बाद उसको बोला नीचे उतराओ, नीचे उतराया और वो बड़ा अमेज्ड था, शॉक्ड था कि क्या बात हो गई, अभी तो मैंने गाड़ी स्टार्ट ही की थी और ये मुझे नीचे उतरने के लिए कह रहे हैं। उसके बॉडी लैंग्वेज से इस ट्रक ड्राइवर को ये लग रहा था कि शायद वो जो है सेटिस्फाइड नहीं है इससे। इसे बड़ी हैरानी हुई कि भाई अभी तो गाड़ी में गियर भी नहीं लगाया था, इतना नाखुश होने की क्या बात हो गई। तो जो ऑफिसर था उसने कहा कि भाई आप टेस्ट में फेल होते हैं पहले टेस्ट में, इसलिए आप नीचे उतर आइए। उसने पूछा कि भाई क्यों फेल होते हैं, हमने क्या गलती की, गाड़ी में बैठा मैंने सेल्फ स्टार्ट ही तो किया था, अभी तो गाड़ी में गियर भी नहीं लगा था। बोले इसलिए कि सेल्फ स्टार्ट करने से पहले आपको सीट बेल्ट लगाना चाहिए था। तो बड़ी छोटी और बारीक सी बात है, इस पर आप हंस भी सकते हैं, लेकिन ये आयरनी है कि हम लोग जो है छोटे-छोटे रूल्स या नियम कानूनों की कई बार अनदेखी कर देते हैं और वो हमारे जीवन पर कई बार बहुत भारी पड़ जाती है। तो इसीलिए बहुत सजग सतर्क रहना चाहिए और ड्राइविंग के वक्त तो कम से कम नियम कानूनों की अनदेखी नहीं करनी चाहिए। मैं आपको एक और दुखद बात बताऊं कि बहुत सारे लोग जो पिलियन राइडर होते हैं, वो जो हेलमेट पहनते हैं, दिल्ली में मैं देखता हूँ सौ रुपये का हेलमेट पहनते हैं जो एक प्लास्टिक की टोपी की मानिंद होती है। किसे धोखा दे रहे हैं हम? हमें लगता है कि सिर्फ चालान से बच जाए यही हमारे जीवन का मकसद है और हर आदमी को ये लगता है कि हमारे साथ तो नहीं हो सकता। मैंने ऐसे अनगिनत केस देखे हैं, लोगों को लगता है हमारे साथ नहीं हो सकता और जो ऐसा सोचता है कई बार उसके साथ हादसे हो जाते हैं। मैंने अपने बहुत से दोस्तों को खोया भी है, इसीलिए आप सबसे रिक्वेस्ट भी करूंगा कि अगर आप लोग ऐसी लापरवाही करते हैं तो प्लीज़ ना करें। आइए अब पिछली स्टोरी उसके बारे में बात करते हैं जिसमें आप लोगों ने बहुत सारे लोगों ने कमेंट्स किए हैं। वो स्टोरी ये थी कि <clears throat> रांची में एक टीचर ने दूसरे टीचर का कत्ल करवा दिया था और वो केस कम से कम तीन से चार साल बाद पुलिस ने सुलझाने में कामयाबी हासिल की थी। केस तो पुलिस ने एक मुखबिर के जरिए सुलझा ली थी, लेकिन उस मामले की किंगपिन जो एक लेडी टीचर थी वो पकड़ी नहीं जा रही थी। फाइनली जब टेलीफोन के कॉल डिटेल निकाली गई तो पता चला कि कत्ल वाले दिन उसने जो हेंचमैन है, यानी जो सुपारी किलर है जिसको उसने कत्ल की सुपारी दी थी, उस आदमी के साथ इस टीचर ने पचास बार मोबाइल फ़ोन पर बात की थी, जिसकी वजह से वो पकड़ी गई। तो ये पूरा इन्वेस्टिगेशन जो है उस पर हमने स्टोरी आपको सुनाई थी और आप लोगों ने उस स्टोरी को काफ़ी पसंद किया। कुछ कमेंट्स हैं जो मैं जल्दी से पढ़ना चाहूँगा। तो जी एस डी के नाम से एक आईडी है, उन्होंने एक सजेशन दिया है। अब से महज चार मिनट पहले उन्होंने कहा है कि मेरे जो एपिसोड्स हैं उसमें न्यूमेरिक नंबर मैं दिया करूं, उसे मेरे एपिसोड्स को ढूंढने में लोगों को सुविधा होगी। थैंक यू वेरी मच. मैं इस बात पर बहुत गंभीरता से सोच रहा हूं और मैं इस पर अपनी टीम से चर्चा भी करूंगा, crime tak के बाकी साथियों से, और अगर ऐसा संभव हो पाए तो ज़रूर करेंगे। और ए बी गेमिंग, इन्होंने मुझे ये सुझाव दिया है कि तुम खान सर के जैसा स्टोरी नहीं सुना पाते हो, इसलिए तुम ये छोड़ दो। Thank you very much A B gaming साहब, मैं आपकी राय जो है उस पर गौर करूंगा, लेकिन जिस तरह से आपने मुझे छोड़ने का सुझाव दिया उस तरह से बेहिसाब लोग मुझे लगातार स्टोरी करते रहने के लिए सुझाव दे रहे हैं, तो मैं शायद आपकी ये राय न मान पाऊँ और मैं चाहूँगा कि आपका दिल जीत पाऊँ, कभी मेरी स्टोरी भी आपको अच्छी लगे। Satyajit Ray, background is very realistic about crime, इसके बारे में राय साहब बात कर रहे हैं। बिल्कुल ये crime tak का एक स्टूडियो है, बहुत ही प्यारा और कोजी सा है। बैकग्राउंड थोड़ा मतलब सीन ऑफ क्राइम जैसा लग सकता है, लेकिन एम्बियंस यहाँ बहुत अच्छा है जहाँ हम लोग बैठकर ये शो किया करते हैं। मोटिवेशन क्या हुआ सर को वो पूछ रहे हैं। अच्छा, उनको लग रहा है कि शायद मैं हाजिर हुआ हूँ तो शम सर स्टोरी नहीं सुना रहे। नहीं, ऐसी बात नहीं है, शम सर की स्टोरी अपने टाइम पर चल रही है। आप आ, मतलब ये ना समझे कि आ, मतलब वो कोई छुट्टी पर हैं इसलिए मैं आया हुआ हूँ। Zankhana Pandya, mister Banerjee you are very good, please ignore the harsh comments here and keep doing great work. आपको मैं बताऊं, अगर सौ लोग कमेंट करते हैं ना तो अंठानवे लोग मेरी हौसला अफजाई करते हैं। मैं कितना ब्लेस्ड और कितना लकी हूँ ये मैं बता नहीं सकता। और लोग मुझे ये भी बताते हैं, कई सारे कमेंट्स ऐसे भी आते हैं कि मैं कमेंट्स पढ़ूं और ये रियलाइज़ करूं कि लोग मुझे कितना पसंद करते हैं, इसलिए मुझे निराश हताश होने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग जो कहते हैं ना कि दीवार की तरह मेरे साथ जो खड़े हैं, चट्टानी ताकत के साथ जो मेरे साथ खड़े हैं, उसका वाकई कोई मोल नहीं है। और आप लोग इतना हौसला देते हैं तभी जो है इतनी अच्छी तरह से कहानी सुना भी पाता हूँ। तमेश्वर पटेल, अच्छी तरह से सुनाता हूँ या क्या ये मुझे नहीं पता, लेकिन कोशिश करता हूँ। तमेश्वर पटेल साहब, इन्होंने भी हौसला अफजाई किया, thank you very much. Charan Singh Jaiswal साहब, टेक इन्फ्यूज़न, सोनल सिन्हा, उन्होंने कहा है कि ऐसी छोटी छोटी बात पर लोग जान लेते हैं, ये विश्वास भी नहीं होता है। बिल्कुल, ये दुनिया बड़ी अजीब है। मैंने पहले भी कहा था कि एक ही घटना पर अलग अलग लोग अलग अलग तरीके से रिएक्ट करते हैं और आपको ये नहीं पता होता है कि सामने वाले के जहन में क्या चल रहा है। उसने आपके एक छोटा सा मजाक भी अगर आपका उसको बुरा लगा हो तो उसको कितना बुरा लगा होगा, वो कितना वेंजेंस उसके मन में है, इसके बारे में पता नहीं चलता है। तो इसीलिए बेशक हम सारे लोगों को ये कोशिश करनी चाहिए कि हम किसी को भी नाराज़ न करें और कम से कम ये कोशिश करें कि भाई अगर कोई ऊंच नीच हो भी गई हो तो उसे सेटल कर लें। वीरेंद्र जी, इन्होंने भी कमेंट किया, thank you very much Birendra ji. Prajwal Ghimire साहब का कमेंट है, आप रेगुलर कमेंट कर रहे हैं, मैं मतलब ऑब्वियसली आपको नाम से अब आइडेंटिफाई करने लगा हूँ घिमिरे साहब, सो नाइस ऑफ यू। इन्होंने कहा है कि इंग्लिश और हिंदी ट्रांसलेशन स्किल जो है वो काफ़ी अच्छी है मेरी, thank you very much. Play boy के नाम से एक आईडी है, इन्होंने लिखा है कि सर अपनी ज़िंदगी की भी कहानी सुनाइए प्लीज़। कई बार मैं सोचता हूँ कि मैं अपने बारे में आप लोगों को और ज़्यादा बताऊँ, लेकिन फिर मुझे लगता है कि पता नहीं आप सब जानना या सुनना चाहेंगे भी या नहीं, तो आप इस पर अपनी राय दें। अगर आप लोगों को कभी लगा कि हाँ मतलब मुझ में अगर आप लोगों को थोड़ा भी इंटरेस्ट और लगा कि मेरे पर्सनल लाइफ या मतलब करियर वाइज या मैं कैसे यहाँ तक पहुँचा, मैंने कहाँ से पढ़ाई की, अगर इन सब के बारे में अगर आपको लगता है कि हाँ जानना चाहिए तो फिर मैं बता सकता हूँ, मुझे उसमें खुशी होगी बताने में। सोनल सिन्हा, इन्होंने कहा है कि सर मेरे हस्बैंड और मेरी बहुत सारी फैमिली झारखंड के ही हैं। अच्छा, very nice. The introvert, that introvert Indian के नाम से एक आईडी है और इन्होंने बड़ा कॉम्प्लिकेटेड तरीके से कैप्स, कैपिटल और स्मॉल लेटर्स में अपनी आईडी क्रिएट की है, तो इसलिए मुझे पढ़ने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी। टंग ट्विस्टर आपने बना दिया है और इन्होंने कहा है कि सुप्रतिम सर आपके प्रेजेंटेशन का तरीका वेरी यूनिक है। आ, मुझे जम्मू कश्मीर में जो डीजी प्रिजन की हत्या हुई थी उनके बारे में इन्होंने स्टोरी सुनाने की दरख्वास्त की। हालांकि वो स्टोरी अब पब्लिक डोमेन में है, सारे लोग उसके बारे में सुन और पढ़ चुके हैं दोस्त, तो इसीलिए शायद मैं आपकी ये फरमाइश अभी पूरी ना कर पाऊँ, लेकिन इसे अदरवाइज़ मत लीजिएगा। आपका बहुत स्वागत मैं करता हूँ और प्लीज़ अपना कमेंट आप करते रहिएगा। दुर्गा करकी जी है, सुमित द्विवेदी जी, राजेश्वर सिंह बिश्नोई और ब्रार साहब हैं। Thank you very much Brar साहब। और आगे जो है नेत्रा कुलकर्णी जी हैं, असद हुसैन साहब हैं। <laughs> ब्रार साहब ने अपने कमेंट में एक जगह ये भी लिखा है जिसे पढ़कर मुझे हंसी आ गई। वो ये वो लिख रहा है वो लिख रहे हैं कि मुझे साफ साफ दिख रहा है कि आपको कहानी सुनाने के लिए ज़बरदस्ती की जा रही है, या तो आज तक कर रहा है या फिर शम सर कर रहे हैं। नहीं ब्रार साहब, ऐसा कुछ भी नहीं है, कहानी सुनाने के लिए कोई ज़बरदस्ती नहीं कर रहा, ज़बरदस्ती से कोई काम हो भी नहीं सकता। आप कुछ दिनों तक तो कर सकते हैं लेकिन ज़्यादा दिनों तक नहीं कर सकते। तो मैं ये क्लियर कर दूं कि मैं स्वेच्छा से आप लोगों के पास आया हूं। इतना प्यार जो आप लोग दे रहे हैं, इस इसके बाद मैं भाग सकता हूं क्या? मतलब इसे इसे इग्नोर करके भाग पाना मेरे लिए संभव नहीं है, इसीलिए आप निश्चिंत रहें। मनोज प्रभाकर जी का भी कमेंट है, रमेश पहाड़ी, ईश चावड़ा, भोला गुप्ता, गीता राजा, कल्पना मुक मोलकाती, शमी अहमद, Harshita Chaturvedi ji, little rain drops, Misbah Asif, Bijendra Singh, Chandan Singh, Chungchung Bhutia, adventure Ananda, Vineet Raina, मकसूद आलम, इन्होंने कहा है कि कल मेरी वाइफ का जन्मदिन है, काजल बिहार से हैं और दिल्ली से हैं, तो ज़रूर उनका नाम लीजिएगा। बहुत शुभकामनाएं। हालांकि जन्मदिन के लिए शमसर तो खैर विश करते ही हैं, आप लोग के साथ उनका कम्युनिकेशन लगातार चलता रहता है, मैं देखता रहता हूँ। बहुत सारे लोगों ने मुझे ये भी सजेस्ट किया है कि मैं जन्मदिन के लिए विश करने का जो सिलसिला या परिपाटी है उसे शुरू ना करूँ, क्योंकि वो शायद थोड़ा मोनोटोनस हो जाएगा। लेकिन मैं ये कमेंट्स पढ़ने पढ़ाने का सिलसिला तो ज़रूर जारी रखूँगा। दत्तात्रेय अवध जी हैं, कृष्णा चौबे जी हैं, परूप श्रेष्ठा, विल्सन डागर, सिद्दीक अंसारी साहब, नहीं सॉरी सादिक अंसारी साहब, और इन्होंने ये भी कहा है कि उनका कमेंट मैं क्यों नहीं पढ़ता हूँ, मेरे से क्या कोई दुश्मनी है? सादिक साहब भिवंडी से हैं। नहीं नहीं, अरे अंसारी साहब क्या दुश्मनी होगी आपसे, आप हमारे इतने अच्छे दोस्त हैं, crime tak के फैमिली मेम्बर हैं। आसिफ खान साहब और धनावर धान के नाम से आईडी है। एनीवे, केया बेगम, इन्होंने बांग्ला में लिखा है, আপনার গল্প বলার स्टाइल खूब सुंदर लागे। बांग्ला में ही इन्होंने लिखा है। मैं बांग्ला पढ़ पाता हूँ, मेरी मातृभाषा बांग्ला है और प्राउड बंगाली। <laughs> रेखा भट्ट, उदय चक्रवर्ती, दीदारुल बापू, अनवरुल दीवाना, राम स्वरूप विश्नोई जी, अख्तर अली। तो कुल मिलाकर बहुत सारे कमेंट्स हैं। Vinay Roshan ji, Prem Ranawat ji, thank you very much इतने सारे पॉजिटिव कमेंट्स के लिए। जैसा कि आप जानते हैं मैं ये नाम जो है वो रैंडम तरीके से पढ़ता हूँ, जिनका नाम नहीं पढ़ पाता हूँ प्लीज़ वो ये ना समझे कि मैंने किसी वजह से उनको इग्नोर कर दिया या नहीं पढ़ा, ऐसा कतई नहीं है, क्योंकि मैं नेगेटिव पॉजिटिव हर तरह का कमेंट पढ़ता हूँ तो नाम तो सबका पढ़ ही सकता हूँ, लेकिन चूंकि इतने कमेंट्स आते हैं, सारे कमेंट्स या नाम पढ़ना संभव नहीं है, वक्त की पाबंदी है, तो इसलिए कभी-कभी रुक जाता हूँ। तो प्लीज़ मेरी मतलब इस कोशिश को आप कंसीडर कीजिए और फिलहाल मुझे इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।